Hello dear friends, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे how to fill the pre admission form या pre registration form for Mumbai university college. अगर कोई भी कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हो mumbai university, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर देख रहे हो ये ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना। इस वीडियो में मुश्किल से 5 मिनट का वीडियो होगा, start to end step by step process में आपको बताऊंगा कि आपको अपने फॉर्म कैसे फिल करना है। आप अपने मोबाइल से भी फॉर्म फिल कर सकते हो, लैपटॉप से भी कर सकते हो, दोनों ऑप्शन आपके पास में है। सबसे पहले अगर आप पहली बार, अगर अभी तक आपने कुछ भी रजिस्ट्रेशन नहीं किए तो ये देखो, ये जो आपको ऑफिशियल वेबसाइट दिख रही है mumoa.digitaluniversity.in, ये वेबसाइट मैं आपको क्या कर दूंगा, डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वो वेबसाइट पे आप जाओगे तो इस तरह से पेज ओपन होगा। अब one by one step by step process में आपको एकदम शॉर्टकट में बताने की कोशिश करूँगा, जिससे आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। सबसे पहले आप लोग चले जाओगे रजिस्ट्रेशन पे। कहाँ चले जाओगे? यहाँ पर ऑप्शन दिख रहा है रजिस्टर, बस सबसे पहले आप लोग चले जाएंगे रजिस्टर पर। जैसे आप रजिस्टर पे जाओगे तो आपके सामने इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। फुल नेम, रजिस्टर मतलब रिलेशन क्या है आपका, जैसे जो भी रहेगा, mother name, date of birth, ये सारी चीज़ें बेसिक है। उसके बाद में एक्सेप्ट कर लेना, ठीक है। अब उसके बाद में जैसे आप एक्सेप्ट करोगे ना तो आपको क्या आ जाएगा, एक OTP आ जाएगा, ठीक है। वो सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर एकदम शॉर्ट में बताने की कोशिश कर रहा हूँ। अब देखो कैसा रहेगा प्रोसेस। सबसे पहले आप लोग दो, जब ये फॉर्म फिल कर रहे हैं ना, एक चीज़ याद रखना, आपके पास में ये सारे डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए। आपके सामने स्क्रीन पे दिख रहा होगा, passport size, signature, Aadhaar card, ABC ID। Sir ABC ID क्या आता है? ABC ID का हम लोग ने ऑलरेडी वीडियो अपलोड किया, कैसे डाउनलोड करना है। ABC ID मतलब होता है एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट। तो प्लीज़ वहाँ से देख के आप अपना ID create करिए। कास्ट सर्टिफिकेट, अगर आपका कास्ट सर्टिफिकेट शो करना है, 10th और 12th का मार्कशीट, सर 12th का मार्कशीट नहीं है तो आप क्या कर सकते हो, 12th का मार्कशीट नहीं है तो आपने जो प्रिंट आउट निकाले रहेंगे ना, जो अभी ऑनलाइन आए वो अपलोड करोगे तो भी चलेगा। और अगर इस पर एबिलिटी है, मतलब एबल्ड है, सर्टिफिकेट है, कुछ एप्लीकेबल है, स्पेशल एबल्ड है तो वो लगेगा, ठीक है। तो जैसे आप लोग ये वेबसाइट पे आ गए, पहला स्टेप, अब क्या करें, आपने रजिस्टर कर दिया, ठीक है। अब रजिस्टर के बाद में क्या करना है आपको, ये सारा फॉर्म भर दिया आपने, ठीक है, एक्सेप्ट कर दिए, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस, ठीक है, एकदम शॉर्टकट में हो जाएगा आपका। स्टेप करने के बाद में आपको क्या करना है, इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। Then agree पे क्लिक करोगे डियर फ्रेंड्स, कहाँ क्लिक करोगे तो ईच एंड एवरीथिंग आपको यहाँ पे सारी चीज़ मेंशन है। एग्री क्लिक करोगे, आपका पेज इस तरह से ओपन हो जाएगा। आपको एक ना यूज़र नेम आ जाएगा, ठीक है, इसको संभाल के रखना है। और एक वन टाइम पासवर्ड आपके मोबाइल नंबर पर, जो आपने मोबाइल नंबर यहाँ पर पुट किए थे, कहाँ पर किए थे देखो ज़रा, जो आपने यहाँ पर मोबाइल नंबर पुट किए थे ना, वो मोबाइल नंबर पे आपको एक OTP आएगा। जैसे आप OTP upload करोगे तो आपको ऑप्शन आ जाएगा वेरीफाई करके। क्या आ जाएगा, जैसे आप वेरीफाई करोगे आपको न्यू पासवर्ड सेट करने बोलेगा। तो एक ऐसा पासवर्ड सेट रखो जो आपको याद रहना चाहिए, बार बार भूल जाओ ऐसा ना करो, ठीक है। Set password done everyone. अब आपके पास में पासवर्ड भी हो गया और आपके पास में एक लॉगिन आईडी भी हो गया। उसके हिसाब से आप क्या करोगे, यूज़र नेम डालोगे, D23 जो आपको आया रहेगा वो डालना है और पासवर्ड डालना है। Then आपको करना है लॉगिन। क्या करना है डियर फ्रेंड्स, लॉगिन, ठीक है। डन एवरीवन, लॉगिन हो गया। अब देखो, अब आपके सामने इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। सबके आगे रॉन्ग रॉन्ग रॉन्ग, मतलब कैंसिल कैंसिल, because अभी तक आपने कोई भी इंफॉर्मेशन पुटअप नहीं की ना। तो स्टेप बाय स्टेप आप क्या करोगे, जैसे पर्सनल डिटेल पे आप लोग जाओगे तो पर्सनल डिटेल आपको क्या करना है अपनी वन बाय वन। पहला क्या है, name, relation, each and everything. इसके बाद में बोल रहा है मदर फर्स्ट नेम क्या है, लैंग्वेज इसमें बोल रहा है मराठी लैंग्वेज भी आती है, मतलब वो हिंदी में अगर आप टाइपिंग करोगे तो अपने आप वो कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें हो गई। यहाँ पे मुझे लगता नहीं कि यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम होगी। Applicant name on the statement, अब यहाँ पे ज़रा ध्यान से रखने का, आपके रिजल्ट चेक करना, कैसा नाम लिखा, सेम टू सेम नाम लिख देना है। रिलीजन लैंग्वेज मतलब मराठी में आपको नाम यहाँ पे मेंशन करना रहेगा। इसके लिए अगर आपको कुछ प्रॉब्लम होती है तो आप अपने टाइपिंग से कर लीजिए, ठीक है, हो जाएगा। Then country, ये सारी चीज़ें आपको पता होगी। पर्सनल इन्फॉर्मेशन हो गया आपका। Then आधार नंबर, और यहाँ पर और चीज़ पूछ रहा है ABC, ABCD, ABC के ऊपर हम लोग ने ऑलरेडी वीडियो बनाया, अगर ये नहीं है तो वो शॉर्ट में वीडियो देखो, हो जाएगा। अब करोगे save and proceed. Save and proceed के बाद में आपके पास में आ जाएगा एड्रेस, आप अपने हिसाब से एड्रेस डाल दो, ठीक है। अब आपको अपना 10th और 12th के जो भी रिजल्ट हो गए उसके फ़ोटो अपलोड करने, ठीक है। डॉक्यूमेंट कर देंगे, एकदम ईजी प्रोसेस है। उसके बाद में करना है प्रोसीड। जैसे आप प्रोसीड करोगे तो ये सारी चीज़ें, कौन से स्कूल से आपने 10th दिए थे, then कितना परसेंटेज आता, कितना सीट नंबर था, ईच एंड एवरीथिंग बहुत ईजी वे में सेव कर लेना। आपको क्या करना है, 10th का हो गया सेम उसी तरह से आपको 12th का भी करना है। 12th पे आप क्लिक करोगे ना तो 12th पे क्लिक करने के बाद में आपके पास में ये ऑप्शन आ जाएगा। अब इसको भी कर लेना है सेव। क्या कर लेना है डियर फ्रेंड, सेव। सेव के बाद में देखो ईच एंड एवरीथिंग आपको यहाँ पर भी दिख ही रहा है। अब सेव के बाद में क्या करोगे आप लोग, यहाँ पर आपके सामने दिख रहा होगा रिजर्वेशन, तो मोस्टली जो जनरल है जनरल पे टिक करेंगे, और जिसके पास में कास्ट सर्टिफिकेट है वो कास्ट सर्टिफिकेट पे करेगा, और यहाँ पर जो पेरेंट्स आपके काम करते हैं उसके करना है। Then आपको कर लेना है सेव। क्या कर लेना है, सेव, ठीक है। तो यहाँ तक का हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो गया था, सेव हो गया। कॉन्टैक्ट नंबर, अच्छा यहाँ बाकी है अपना, तो यहाँ तक हो गया प्रोवाइड, हाँ यहाँ तक हो गया था हमारा, कहाँ तक ये, ठीक है, एबल। अब आपको करना है थोड़ा सा क्रिटिकल फोटोग्राफ, जो आपके पास में पासपोर्ट साइज होगा आपको स्कैन करना है। अब आपको क्या कर लेना है, उसका फोटो अपलोड कर लेना है डियर फ्रेंड्स। क्या करना है, फोटो को अपलोड कर लेना है। सिंपल प्रोसेस एकदम। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ से साइज़ भी छोटा अगर नहीं होगा तो आप यूट्यूब पे और भी काफ़ी वीडियो से देखो, आप अपने जो फोटो है उसकी साइज़ क्या करना है, कम करना है। Then इसके बाद में प्रोसीड, ये सारी चीज़ें हो गई, इसको फिक्स कर लेना है। Good good. अब आपको अपलोड करना है अपना सिग्नेचर। क्या करना है, सिग्नेचर। सिग्नेचर अपलोड हो जाएगा। अब ये मोस्टली आपका आधे से ज़्यादा काम हो चुका है। तो इसके बाद वाला प्रोसेस देखो क्या है, फोटो अपलोड हो गया। अब लास्ट में कॉन्टैक्ट डिटेल्स बोल रहा है, मोबाइल नंबर प्रॉपरली देना है, ईमेल आईडी भी प्रॉपरली देना है, सेव और नेक्स्ट कर लेना है, ठीक है। अब आपके सामने इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। पर्सनल टिक टिक हो गया, मतलब आपने सारी डिटेल्स अपडेट कर दी है। अगर आपको कुछ एडिट करना है तो एडिट अभी भी कर सकते हो। ये सारी चीज़ डन हो गई। अब आपको करना है कंफर्म प्रोफाइल। क्या करना है, कंफर्म। सारी चीज़ें चेक कर लेना, कुछ भी मिस्टेक है अगर कुछ है तो सही कर लो। एक बार आपने कंफर्म कर ली तो उसके बाद में ये एडिट नहीं होगा, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास में चले जाएगी डायरेक्ट mumbai university के पास। अब स्टेप 2 करना क्या है, अब आपको let's verify करना है। क्या करना है, कंप्लीट, मतलब सारी चीज़ें प्रॉपर है कि नहीं चेक करते जाना है, ठीक है। तो आप चेक करते जाओगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन आता जाएगा, क्लिक क्लिक करते जाना है, कंफर्म पेज करते जाना है। क्या करते जाना है, कंफर्म कंफर्म करते जाएंगे। लास्ट क्वालिफाई हो गया आपका, सारी चीज़ जो भी आपने अपलोड, मतलब वही पेज आपके आते जाएंगे कंफर्म पे कंफर्म पे, ठीक है। अब लास्टली ये सारी चीज़ें हो गई। अब आपको करना है अप्लाई। क्या करना है, अप्लाई। जैसे सारा चीज़ हो गया कंफर्म एंड अप्लाई। अब ऑनलाइन अप्लाई करना है। क्या करना है आपको, ये सारी चीज़ हो जाएगी ना, आपको ऑनलाइन का ऑप्शन आएगा, ठीक है। अब आपको कौन से कोर्सेज में एडमिशन लेना है, for example mostly numbers of students BCom के, तो दो कोड नंबर याद रखना। प्रोग्राम कोड क्या है, 233001, ठीक है। बीकॉम विथ क्रेडिट्स रिवाइज 16, ये वाला बीकॉम प्लेन बीकॉम का कोड है, ठीक है। आपको इसको क्लिक करना है, अप्लाई कर लेना है। क्या करना है, अप्लाई पे क्लिक करें, डन। अब आपके सामने इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा, एग्री कर लेंगे। अब ये रिजल्ट आपको अपलोड करने पड़ेंगे, ठीक है। सेव एंड सबमिट कर दिए। अब कौन सी कॉलेजेस में आपको अपलोड करना है, तो यहाँ पे सर्च करना है। आपको क्या करना है, सर्च करना है। और ऑलरेडी हम लोग ने इसके ऊपर भी वीडियो अपलोड की है। सर्च करने के बाद में जो भी कॉलेज आपको लग रहा है कि यहाँ पे मुझे आना चाहिए, और कट ऑफ का वीडियो हम लोग ने ऑलरेडी वीडियो अपलोड की है, तो प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देखें।
अब फॉर एग्जांपल मैंने ये 3 कॉलेज सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद में आपको क्या करना है, अब कौन से कौन से सब्जेक्ट है, जैसे अकाउंटेंसी, कॉमर्स, ये सात कंपलसरी, इसमें कुछ भी ऑप्शन आपको मिलेगा ही नहीं। तो ये दोनों आपने कोर्सेज कर दिए, then proceed कर दिए। अब आपके पास में 7 7 सब्जेक्ट की लिस्ट आ गई, प्रोसीड कर लेना है। अब आपको क्या कर लेना है, अपने डॉक्यूमेंट को सबमिट कर लेना है। अब आपके सामने इस तरह से डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। मतलब आपने गुरु नानक का तो फॉर्म क्या कर दिया है, कंप्लीट कर दिए। अब इसका प्रिंट ले लेंगे आप लोग। अभी आपको खाली निकाल के रखना है, ठीक है। जब आपका नाम आएगा ये सारा प्रिंट अब आपको क्या करना रहेगा, अपनी पर्टिकुलर, अब जैसे गुरु नानक है फॉर एग्जांपल, यहाँ पर कौन से कॉलेज का हम लोग ने फॉर्म भरे, गुरु नानक। तो गुरु नानक की कॉलेज की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, वहाँ जाके आपको क्या करना है, वो कॉलेज का पूरा फॉर्म फिलअप करना है। मतलब अब उनको बताना है कि मुझे आपके कॉलेज में एडमिशन लेना है, क्या मुझे एडमिशन मिलेगा मेरे परसेंटेज के हिसाब से। तो उसके लिए ये फॉर्म कंपलसरी, कौन सा, pre admission form, registration form. तो इसका आपको ये आईडी पूछेगा, कौन सा वाला आईडी, देखो दिख रहा है ये आईडी, एप्लीकेशन नंबर 1 ही दिया है। तो यहाँ पे आपको एप्लीकेशन नंबर 1 आता है। तो एप्लीकेशन नंबर आपको क्या करना पड़ेगा, वहाँ पर पुटअप करके उसके बाद में आपका मेरिट लिस्ट में नाम आएगा। और कॉलेज के फॉर्म कैसे भरने, सभी कॉलेज के डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म होते हैं। जब आप उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाओगे तो मिल जाएगा। और मोस्टली कॉलेज हो रहा है कि डायरेक्टली आपको ये फॉर्म बोल रही फिलअप करके लेके आओ, और ऑफलाइन एडमिशन भी दे रही। इन हाउस में तो मिल ही रहा है, ठीक है, कोई इशू नहीं। और माइनॉरिटी में भी कुछ होता है कि डायरेक्ट आओ, हम लोग आपके सारे ऑफलाइन फॉर्म फिल करेंगे। सो होप ये वीडियो आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव रहेगी दोस्तों। अगर इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ में शेयर करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching my video. Bye bye.